महाराणा प्रताप और मुग़ल सम्राट अकबर के बीच का युद्ध, जिसे महाराणा प्रताप की साहसिक लड़ाई के रूप में जाना जाता है, भारतीय इतिहास का एक प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण घटना है। यह युद्ध विशेष रूप से राजपूतों के संघर्ष और मुग़ल साम्राज्य के विस्तार के बीच लड़ा गया था। मुग़ल सम्राट अकबर ने भारतीय साम्राज्यों को अपने अधीन करने के लिए उनके बीच विवादों को बिगाड़ने का प्रयास किया। महाराणा प्रताप, मेवाड़ के राजा, ने मुगलों के अत्याचार का सामना किया और उनके अधीन नहीं होने का निर्णय लिया। विश्व युद्ध की घटना में 1536 ई में हल्दी घाटी के क्षेत्र में महाराणा प्रताप ने मुगल सेना के विरुद्ध लड़ाई लड़ी। इस युद्ध में मुगल सेना की भारी संख्या के बावजूद महाराणा प्रताप ने बहुत ही साहसिक और उत्साही रूप से लड़ा। हालांकि युद्ध के परिणाम संघर्षशील थे। मुगल सेना के बल के सामने महाराणा प्रताप ने हार को स्वीकार किया और जंगलों में गुप्त रूप से लड़ाई जारी रखी। उनका साहस और संघर्ष भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण योद्धा के रूप में याद किया जाता है। विश्व युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने अपने संघर्ष के बाद भी मुगल साम्राज्य के विरुद्ध लड़ाई जारी रखी, लेकिन उनके विरुद्ध निरंतर जंगली हमले करते रहे। इसके बावजूद वे मुगलों के अधीन नहीं हो सके और अपने आत्मनिर्भरता के लिए लड़ते रहे।